हेलो जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों आज अग्निवीर जनरल ड्यूटी जीडी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट GK और जीएस का टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन लेकर आया हूं। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपका एग्जाम के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हमारा जिस स्टूडेंट का ट्वेंटी अप्रैल से एग्जाम शुरू हो रहा है उसके लिए तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन पीवीआर सीआर में जो पूछा गया टीसीएस मॉडल का वही क्वेश्चन लेकर आया हूँ। तो दोस्तों आप बहुत ही अच्छा तरह शुरू से लेकर लास्ट तक देख लीजिए। तो दोस्तों देख लीजिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो दोस्तों पहला नंबर क्वेश्चन आपका स्क्रीन में आ गया है, देख लीजिए पहला नंबर क्वेश्चन क्या है। Which of the following artist has received the Soviet land Nehru award. देख लीजिए निम्नलिखित में से किस कलाकार को सोवियत भूमि नेहरू पुरस्कार मिला है, बता दो। एक दो तीन चार, इसका राइट आंसर बता दो। Very very important question, most important question है क्वेश्चन। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन के अंदर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बताओ, बिल्कुल इसका right answer option B is the right answer, Pandit Birju Maharaj को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option B is the right answer. Okay, Pandit Birju Maharaj होगा सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दो नंबर क्वेश्चन क्या है। Which Indian state has the second lowest literacy rate as per the census report 2011? देख लीजिए जनसंख्या के रिपोर्ट पर 2011 का जो जनगणना हुआ था उसका अनुसार भारतीय राज्य कौन सा जो साक्षरता दर में दूसरी सबसे कम साक्षरता दर वाला राज्य है, बता दो। ए बी सी डी, इसका राइट आंसर बता दो। Very very important question, most important question. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बताओ, बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, अरुणाचल प्रदेश को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option D is the right answer. Okay, D होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, थ्री नंबर क्वेश्चन क्या है। Who among the following was the last king of the Maurya empire. देख लीजिए निम्नलिखित में से कौन सा मौर्य साम्राज्य का अंतिम राजा थे, बता दो। एक दो तीन चार, इसका राइट आंसर बता दो। Very very important question, most important question. देखो राइट आंसर बताओ। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन के अंदर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन डी को चुना, बिथद्र को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option D is the right answer. Okay, Brihadratha is the right answer. Next question देखो, फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, Which of the following folk dance is associated with Jammu and Kashmir? देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य जम्मू और कश्मीर से संबंधित है? बता दो, एक दो तीन चार, इसका राइट आंसर बता दो। Very very important question, most important question है क्वेश्चन। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन के अंदर हमारा जिस स्टूडेंट थोड़ा सा पढ़ाई किया वो तो बता ही दिया इसका right answer option A is the right answer. कूद होगा राइट आंसर, कूद होता है, रूफ होता है, ये जम्मू कश्मीर का नृत्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, five number question, when was the Supreme Court of India inaugurated? देख लीजिए, भारत का जो सर्वोच्च न्यायालय की उद्घाटन कब हुआ था? बता दो, एक दो तीन चार या ए बी सी डी, इसका राइट आंसर बता दो। Very very important question, most important question है क्वेश्चन। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन के अंदर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बताओ, बिल्कुल इसका right answer option D is the right answer. 28 जनवरी 1950 होगा राइट आंसर, ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, छह नंबर क्वेश्चन है, which state of India produce the most rubber? देख लीजिए, भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक रबर का उत्पादन करता है? बता दो, एक दो तीन चार, इसका राइट आंसर बता दो। Very very important question, most important question. तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट इसी चारों ऑप्शन के अंदर ऑप्शन बताओ, बिल्कुल इसका राइट आंसर ऑप्शन क्या होगा, ए होगा right answer, option A Kerala होगा राइट आंसर। केरला में सबसे ज्यादा रबर उत्पादन होता है हमारा भारत देश में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के पहले हमारा जिस स्टूडेंट का 20 अप्रैल से एग्जाम शुरुआत हो रहा है और दोस्तों आप मोस्ट इंपॉर्टेंट पीडीएफ या क्वेश्चन का पता करना चाह रहे हो तो दोस्तों हमारा पास है वो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन होगा 2012 से लेकर 23 तक जितने भी इंडियन आर्मी दोबारा क्वेश्चन पूछा गया सभी क्वेश्चन मिल जाएगा ओनली 99 रुपया में। तो दोस्तों ये सभी पीवीआर सीआर का क्वेश्चन होगा। हमारा जिस स्टूडेंट ए पीडीएफ खरीदना चाहते हो या देखना चाहते हो किस तरह क्वेश्चन पूछा गया, किस तरह आएगा, वो सभी जानकारी मिल जाएगा। तो दोस्तों ओनली 99 रुपया में। तो दोस्तों हमारा जिस स्टूडेंट ए पीडीएफ खरीदना चाहते हो जरूर इसी नंबर पे कॉल कीजिए और पीडीएफ खरीद लीजिए। 1500 प्लस देखा रहा हूँ बट यहाँ पे 2000 प्लस क्वेश्चन होगा, GK मैथ रीजनिंग सभी रहेगा। तो दोस्तों आप जरूर कॉल कीजिए और ले लीजिए। सभी आरओ को मिलेगा, जिस एआरओ भी हो सभी आरओ का, ARO Jammu, ARO Srinagar, ARO Baharampur, Barrackpore, Kolkata, Siliguri, Narangi, Jorhat, कोई भी आरओ से हो, संबलपुर, बेंगलुरु, मंगलुरु, तिरुचि, हैदराबाद सभी एरो का मिलेगा, जरूर आप कॉल करके ले लीजिए। पीडीएफ किस तरह है एक बार देखो। तो दोस्तों इस तरह क्वेश्चन हमारा पास आता है और यही क्वेश्चन उठाकर पीडीएफ बना देता हूँ। तो दोस्तों आप ये पीडीएफ लेना चाहते हो जरूर कॉल कीजिए और ले लीजिए, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, आप पढ़ के exam clear कर सकते हो। तो दोस्तों इस तरह क्वेश्चन उठाकर बना दिया, जितने भी क्वेश्चन वहाँ पे पूछा गया सभी क्वेश्चन उठाकर बना दिया। तो दोस्तों आप जरूर कॉल कीजिए और ले लीजिए, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है, क्लियर कर देगा एग्जाम। तो दोस्तों फटाफट कॉल करो और ले लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, supreme commander of arm forces is. देख लीजिए जो सशस्त्र बल का सर्वोच्च कमांड है कौन है बता दो, प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, चीफ मिनिस्टर या नन ऑफ दिस। इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना, प्रेसिडेंट राष्ट्रपति को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option A is the right answer. Next question देखो, क्वेश्चन क्या है, orange is a rich source of which vitamin. देख लीजिए संतरा में कौन से विटामिन सबसे ज़्यादा उत्पादन या पाया जाता है बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लो, ए बी सी डी, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों संतरा के अंदर सबसे ज़्यादा पाया जाता है बताओ, बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन क्या होगा बताओ, बिल्कुल option C is the right answer. Option C vitamin C is the right answer. थोड़ा देखकर राइट आंसर करो, गलत मत करो, ओके। कोई बच्चा इस तरह देखकर बता देगा option C is the right answer, but यहाँ पे vitamin A, vitamin D, vitamin C इस तरह पढ़ना चाहिए, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नाइन नंबर क्वेश्चन है, व्हिच ऑफ द होगा of the filament of an electric bulb is made of. देख लीजिए बिजली के बल्ब की जो फिलामेंट है वो किससे बना होता है बता दो। चारों ऑप्शन में सही आंसर चुन लो, ए बी सी डी, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों जो फिलामेंट है वो बना होता है टंगस्टन से। हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन सी को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दस नंबर क्वेश्चन है, which is the chemical formula of propane. देख लीजिए प्रोपेन का जो रासायनिक सूत्र है वो क्या है बता दो, ए बी सी डी, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों प्रोपेन का जो फॉर्मूला होता है वो है सी थ्री एच फोर होगा राइट आंसर। कहाँ है? ऑप्शन बी में है, okay, C three H four. Next question देखो, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, who was the current speaker of Lok Sabha? Lok Sabha के वर्तमान अध्यक्ष कौन थे बता दो। एक दो तीन चार, इसका राइट आंसर बता दो। थोड़ा देखकर राइट आंसर करो, हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट बता देंगे कौन सा होगा राइट आंसर। बताओ कहाँ तीर लगना चाहिए। बिल्कुल इसका right answer option D is the right answer, Om Birla is the right answer. Next question देखो। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे पूछा गया सोने के बनाने के लिए जो उनमें से तांबा का मिलाया जाता है किसके कारण मिलाया जाता है। Copper is add to gold to make it. देख लीजिए, बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। थोड़ा देखकर राइट आंसर करो, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बी को चुना, हार्ड कठिन बनाने के लिए ऐड करता है, एक इसको चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option B is the right answer. Next question देखो, तेरह नंबर क्वेश्चन है, largest coast line in India which state. देख लीजिए भारत का सबसे बड़ा समुद्री तट कौन से राज्य का है, बता दो। एक दो तीन चार, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बताओ, बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट गुजरात को चुना उसका राइट आंसर हो जाएगा। गुजरात का कोस्ट लाइन सबसे बड़ा है भारत के अंदर, सबसे छोटा किसका है कमेंट सेक्शन में बता देना। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, चौदह नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया, who is called Manchester in India. देख लीजिए भारत में मैनचेस्टर किसको कहा जाता है, बता दो। एक दो तीन चार, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों भारत का जो मैनचेस्टर वो कहा जाता है, ऑप्शन क्या होगा बताओ, बताओ। ए होगा, बी होगा, सी या डी, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों बिल्कुल इसका right answer option B is the right answer, Ahmedabad को कहा जाता है Manchester of India. Okay next question देखो, highest literacy state in India. देख लीजिए भारत का सर्वाधिक साक्षरता वाला राज्य कौन सा है बता दो। वेस्ट बंगाल है, केरला है, गुजरात है या बिहार, इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन के अंदर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बताओ, देखता हूँ कौन कौन बच्चे इसका राइट आंसर दे पता है। बिल्कुल इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन बताओ, B is the right answer, option B Kerala होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो।
और दोस्तों हमारा जिस स्टूडेंट इस बार नया भर्ती दे रहा हो तो दोस्तों आप जरूर आप कॉल करके जानकारी ले लीजिए, किस तरह पढ़ना चाहिए, किस तरह नहीं पढ़ना चाहिए, कौन सा पीडीएफ पढ़ना चाहिए, आप कॉल करके अच्छा तरह समझ लीजिए। और हमारा जो 99 रुपया का जो पीडीएफ है ना, वो पीडीएफ खरीद कर अच्छा तरह पढ़ाई करो। 99 रुपया में अच्छा तरह चॉकलेट भी नहीं होता। तो दोस्तों आप जरूर कॉल करके ले लीजिए, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों 16 नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया देखो, Nalanda university located which state. Nalanda विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है बता दो। एबीसीडी इसका राइट आंसर बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस स्टूडेंट वेस्ट बंगाल, केरला, गुजरात, बिहार के अंदर ऑप्शन डी को चुना, उसका राइट आंसर हो जाएगा option D is the right answer, Bihar होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सत्रह नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या पूछा गया, जनरेटर कन्वर्ट्स व्हिच एनर्जी। देख लीजिए जो जनरेटर होता है किस ऊर्जा का परिवर्तन करता है बता दो। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो दोस्तों थोड़ा देखकर राइट आंसर करो, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है आपका एग्जाम के लिए। तो दोस्तों इसी चारों ऑप्शन के अंदर हमारा जिस स्टूडेंट ऑप्शन ए को चुना जो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में परिवर्तन करता है, option A is the right answer. Next question देखो, अठारह नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया, who appoints the chief justice in India. देख लीजिए भारत का मुख्य न्यायाधीश का नियुक्ति कौन करता है बता दो, थोड़ा जल्दी करा देता हूँ। इसका नियुक्त करता है ऑप्शन बताओ एबीसीडी के अंदर, बिल्कुल option C is the right answer, president राष्ट्रपति होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, थोड़ा जल्दी करा देता हूँ। Who is the first player to be awarded Bharat Ratna award. इसका राइट आंसर बता दो, भारत रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाला या सबसे पहले प्राप्त करने वाला खिलाड़ी कौन है बता दो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हमारा जिस student option A B C D के अंदर ऑप्शन बताओ। कोई बच्चे का धीर लग रहा है तो आप एक बार स्किप करके स्टॉप करके पढ़ लीजिए। ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, सचिन तेंदुलकर होगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, लास्ट क्वेश्चन है। हाँ क्वेश्चन क्या है, हीमोग्लोबिन फाउंडेड इन, देख लीजिए हीमोग्लोबिन कहाँ पाया जाता है बता दो, लिवर में पाया जाता है, blood, kidney, none of this. तो दोस्तों इसका right answer option A B C D के अंदर ऑप्शन बी होगा राइट आंसर, रक्त ब्लड में पाया जाता है। तो दोस्तों इसी ट्वेंटी क्वेश्चन के अंदर कितना क्वेश्चन आया जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। और जिस स्टूडेंट अभी तक पीडीएफ नहीं लिया आप जरूर अभी कॉल कीजिए इसी नंबर पे या व्हाट्सअप कीजिए, सभी जानकारी मिल जाएगा। जरूर आप कॉल करके पीडीएफ ले लीजिए, ओनली नाइन्टी नाइन रुपया में जिंदगी पलट सकता है नाइन्टी नाइन रुपया। तो दोस्तों कॉल करो और ले लो। थैंक यू, जय हिंद।